अब आता है हम a closer look to the Cholas. Cholas के बारे में हम थोड़ा इंफॉर्मेशन लेंगे। फ्रॉम उरायूर टू तंजावुर, ठीक है। मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में एक थोड़ा रफ स्केच बता देता हूँ, हुआ क्या था देखिए, फिर हम इसे पढ़ेंगे। ये था हमारा पल्लव, पल्लव किंगडम, ठीक है, पल्लव थे, पल्लव, ठीक है। और उनके अंदर छोटे-छोटे हमारे चीफ थे, एक दो तीन चार, उनमें से एक चीफ जिनका नाम था चोलास, ठीक है ना, चोलास थे, ठीक है। और एक चीफ थे हमारे क्या, उनका नाम था मुटेयार, ठीक है। तो अब क्या होता है, ये दोनों छोटे-छोटे चीफ थे और ये सब एक पाला रूल के अंडर रूल कर रहे थे। अब इन, ये मुटियार क्या करते हैं, इसको अब ये चोला क्या करते हैं, मुटियार को हरा के अपने अंडर ले लेते हैं, ठीक है ना। चोला जो हमारे चोला एम्पायर के जो वो होते हैं, चीफ होते हैं, इसको हरा के अपने अंडर ले लेते हैं। अब क्या होता है, इसकी जब नेक्स्ट जनरेशन आती है, उस, आ, इनकी जो नेक्स्ट जनरेशन आती है आदित्य, इनका जो इसका चोला नेक्स्ट जनरेशन आती है, ये, ये पल्लव को ही हरा देते हैं सीधा, ठीक है ना, और पूरे को रूल करने लग जाते हैं, ठीक है ना। जैसे पहले मैंने आपको बताया था हिस्ट्री में क्या होता है कि भाई चीफ्स होते हैं, ये पावरफुल होते हैं और ये करते हैं, कुछ समय बाद अपने पास पावर और वो आती है क्या, बस वेल्थ आती है तो अपने को इंडिपेंडेंट घोषित करने लगते हैं। पर ये चोला अलग करते हैं, चोला क्या करते हैं, बगल वाले छोटे चीफ को हराते हैं, फिर क्या करते हैं धीरे धीरे करके और अपनी पावर गेन करते हैं और पल्लव, पूरे पल्लव डायनेस्टी को ही कैप्चर कर लेते हैं, पल्लव को ही हटा, हरा देते हैं, ठीक है। अब हम थोड़ा पढ़ते हैं how did the Chola rise to power. ये पूरी कहानी इसके बारे में कि चोला कैसे राइज हुए, पावर, पावर की तरफ कैसे राइज हुए। Okay, a major chief family known as Muttiyar held power in Kaveri delta. मैंने बताया था कि मुटियार जो एक चीफ फैमिली है कावेरी डेल्टा में पावर ऐसे चीफ थे ये, जैसे कि हमारे चोला थे, ये कावेरी डेल्टा में रूल कर रहे थे। They were subordinate to Pallava king of the Kanchipuram, वो भी सबऑर्डिनेट थे, चोला भी सबऑर्डिनेट थे Pallava to rule Kanchipuram. Vijayala who belong to the ancient chief families of the Chola from Uraiyur captured the delta from Muttiyar in the middle of the ninth century. क्या करते हैं हमारे जो चोला, हमारे जो चोला किंग थे, चोला किंग थे वो क्या किसको हरा देते हैं, मुटियार वाले को हरा देते हैं। और ये दोनों किसके अंडर थे, मैंने बताया था ये, ये, ये हमारे पल, पल्लव के अंडर थे, पल्लव के, ठीक है ना। और ये इसको हरा के ये कैप्चर कर लेते हैं, ठीक है।
He build the Thanjavur and a temple for goddess Nisumbha there. अब ये मंदिर बनाते हैं, उसके बाद तो मंदिर बनाने का तो देखो चलन चलते रहता है। The successor of Vijayalaya conquer the neighbouring region and kingdom grew in size and power. ये धीरे धीरे आसपास के छोटे छोटे रीजन को पहले ये सीधा राजा से टक्कर नहीं लेते, पहले छोटे छोटे रीजन को कैप्चर करते हैं, फिर बाद में पल्लव राजा से भी टक्कर लेते हैं। The Pandyas and the Pallava territory of south and north were made a part of this region. धीरे धीरे करके चोला अंपायर के रीजन में क्या पांडवास पूरी पांडव की टेरिटरी और पांड पल्लव की और पांडवास की दोनों, पांड्यांस की दोनों की टेरिटरी अपने अंदर कैप्चर कर लेते हैं। Rajendra one conquer the most, consider the most powerful ruler, became the king in 985 and expanded control over most of these areas. जो राजेंद्र वन तो चोला एम्पायर का सबसे पावरफुल रूलर माना जाता है। तो इन्होंने क्या करता है, ये किंग बनता है नाइन, नाइन एटी फाइव में और अपना कंट्रोल करता है और बढ़िया कंट्रोल करता है, almost control over most of these areas. ये पूरे साउथ एरियाज में जो चोला एम्पायर, पल्लव एम्पायर था, उसके बाद अपना एम्पायर बनाते हैं। He also reorganize the administration of the empire. ये पूरे अपने जो एम्पायर में एडमिनिस्ट्रेशन है उसको रीऑर्गेनाइज और बेहतरीन बनाते हैं। एडमिनिस्ट्रेशन मतलब शासन, भाई सरकार कैसे होगी, कौन अधिकारी हो, कर्मचारी हो, किस तरीके से काम करेंगे। रा-, राजराजा सन, Rajaraja son Rajendra one continues his poli-, his policies and even raided Ganga valley, Sri Lanka, countries of South East Asia, eh, developing a navy for this expedition. ठीक है ना। तो राजा राजा सन राजेंद्र वन, राजा राजा का जो सन राजा, तो राजेंद्र वन ने क्या करा, उसने अपनी इस अपने पिता फादर की पॉलिसी को आगे बढ़ाया कि भाई कैप्चर करते जाना है और अपना एरिया बढ़ाना है, और ये गंगा वैली तक गया, मतलब आप लगा नॉर्थ इंडिया तक ये आ गया, ठीक है ना, गंगा वैली तक इसने रेड किया है, श्रीलंका भी गया है और साउथ ईस्ट एशिया भी गया है, जैसा कि आप समझ लो थाईलैंड वगैरह हो गया हमारा नॉर्थ, ये हमारा साउथ ईस्ट एशिया हो गया, ठीक है, वियतनाम वगैरह वहाँ भी गए हैं, कंबोडिया, वियतनाम, ये इन्होंने अपनी कैसे गए, क्योंकि इन्होंने अपनी नेवी बहुत जोर जोर दिया। चोलाओं की सबसे बेहतरीन नेवी थी, ठीक है, साउथ में सबसे बेहतरीन नेवी इन्हीं के पास थी, चोला चो, चोला उसके पास, अंपायर के पास। अब पढ़ते हैं splendid temples and bronze sculptures. The big temples of Thanjavur and Ganga Gangaikonda Cholapuram build by Raja Rajaraja and Rajendra are architectural sculpture and marvels. बहुत ही बेहतरीन ये है जो बिग टेम्पल जो तंजावुर में बना रखे हैं, कौन कौन से, गंगा Cholapuram build by Raj Rajendra, Raj Rajendra one, Are architecture and sculpture marvel, बहुत ही बेहतरीन तरीके से बना रखे हैं उन्होंने, बहुत ही अच्छे तरीके से ना, बहुत पैसा लगा के, बहुत ज़्यादा वेल्थ अपनी लगा के बहुत अच्छी कलाकारी कर रही है इसमें। Chola often became the, uh, Chola and temples often became the nucleus of settlement which grew around them. ठीक है ना, देखो साउथ में ये बड़ा रहता है कि जो चोला एम्पायर, खासकर चोला एम्पायर में क्या होता था, ये आपका एम्पायर हो गया, ठीक है, ये आपका बीच में न्यूक्लियस में मंदिर होगा हमारा टेम्पल, टेम्पल टाउन बोलते हैं। और यहाँ पे आपके क्या सब पूरी सिटी यहाँ पे, यहाँ पे वो रहेगी, यहाँ पे पूरी सिटी यहाँ पे रहती है टेम्पल के आसपास ही, ठीक है। यहाँ पे हमारे इकोनॉमिक एक्टिविटी भी होगी, मेले भी लगेंगे, ठीक है ना, टेम्पल में एक पॉन्ड भी होता है, मेले भी लगेंगे, सब कुछ इसमें टेम्पल के ही आसपास पूरी इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है, इसमें इकोनॉमिक, कल्चरल, ठीक है ना, सारी एक्टिविटीज इसी के आसपास होती है। टेम्पल, टेम्पल टाउन्स बहुत मिलेंगे आपको, अगर आप कभी साउथ इंडिया विजिट करेंगे तो आपको टेम्पल टाउन्स बहुत मिलेंगे। Chola temple often became the nucleus settlement which grew around them. There were center of craft production, temples were also endowed with land by rulers as well by the others. ठीक है ना, इनको टेम्पल्स को राजा क्या करते थे, जमीन दान करते थे, और, और लोग भी करते थे, राजा भी करते थे और लोग भी करते थे, वेल्दी लोग जो धनी लोग होते वो, वो करते थे। The produce of this land, the produce of this land went into maintaining all the special, specialized who work at temple and very often lived near it, priest, garland maker, cooks, sweepers, musician, dancers, etcetera. तो ये टेम्प जो हमारे लैंड से जो हमारे रेवेन्यू जनरेट होती थी, जो पैसा आता था, जो रिसोर्सेज आती थी, उसका इस्तेमाल कहाँ करता किया जाता था? इनको जितने हमारे प्रीस्ट पुजारी होते थे, इनको तनख्वाह देने में, जो वो बनाने वाले हैं गार्लैंड मतलब माला बनाने वाले उनको दिया जाता था, कुक्स को जो खाना बनाने वाले दिया जाता था, स्वीपर, म्यूजिशियन, डांसर, इन सबको पेमेंट करने के लिए ये पैसा इस्तेमाल किया जाता था। In other words, temple were not only the place of worship, they were the hub of the economic, social and cultural life as well. सिर्फ पूजा करने का स्थान नहीं था मंदिर, मंदिर में क्या इकोनॉमिक और कल्चरल एक्टिविटीज भी होती थी। मैंने बताया था ना आपको, इकोनॉमिक हम यहाँ पे व्यापार भी करते थे, चीज़ें आप लोग अपना चीज़ें सामान बेचने आते थे, ठीक, खरीदने भी आते थे, जैसे हमारे और मेले लगते थे, सोशल एक्टिविटीज़ होती थी, मीटिंग्स वगैरह यहीं होती थी, समाज की जो पब्लिक के लिए कोई मीटिंग करानी है, कोई अनाउंसमेंट कराना है, ठीक है, राजा के द्वारा सब कुछ इधर होता है, सोशल और कल्चरल एक्टिविटीज सब कुछ होता था इधर। Among the craft associated with the temple, the making of bronze images was the most distinctive Chola डिस्टिंक्टिव। तो क्राफ्ट भी बहुत बड़ी बेहतरीन होती है। तो उनमें सबसे फेमस चोला की जो क्राफ्ट होती है वो ब्रॉन्ज इमेज बनाते थे। Chola bronze images are consider among the finest in the world. ठीक है, पूरे विश्व में इनकी जब सबसे जबरदस्त इमेज मानी जाती है, सबसे बेहतरीन, सबसे फाइन क्वालिटी की इमेज बनाते हैं, कॉपर ब्रॉन्ज इमेज जो बनाते हैं हमारे चोला एम्पायर ने बनाई है। While most images were of deities, sometimes images were made up of devotees as well. ज़्यादातर आपको मतलब मेजोरिटी में जो इमेजेस होते हैं वो डाइटीज की बनी होती है, भगवान की बनी होती है हमारे ना, जो देवी देवता है उनकी बनी होती है। पर कई बार क्या होता था, भक्त की भी इमेज बनाती है, जो डिवोटी होता था, जो पूजा पाठ करने वाला, उनकी भी इमेज बनाई जाती थी। अब हम पढ़ेंगे इस माने में कि चोला एम्पायर में एग्रीकल्चर एंड इरिगेशन कैसे किया जाता था। Many of the achievement of the Chola were the were made possible through new development in agriculture. जितने भी आपने अचीवमेंट देखे हैं चोला एम्पायर के, भाई टेम्पल्स बनाए ना, इतने इतने सारे बढ़िया बढ़िया टेम्पल बनाए, ये सब किसके वजह से हुआ है? क्योंकि एग्रीकल्चर में डेवलपमेंट हुआ, ठीक है। क्योंकि at the end of the day source और रेवेन्यू का इनकम कहाँ से आता है? पैसा भी तो आना चाहिए, आप इतना खर्चा कर रहे हो तो पैसा कहाँ से आता था? एग्रीकल्चर से आता था, ठीक है। एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर बड़ा फ्लरिश था, बहुत ही बेहतरीन एग्रीकल्चर होता था। यहाँ लोग इतना अच्छा एग्रीकल्चर होता था चोला एम्पायर में कि लोग दो दो फसलें लेते थे, इरिगेशन की फैसिलिटी थी, तो उनका आउटपुट भी बढ़िया आता था। Look at the map two again, map two हमारा पीछे रह गया। Notice that river Kaveri branches off into several small channels before emptying into Bay of Bengal. जो कावेरी रिवर थी ना, जो कावेरी हमारे कर्नाटक से निकलती है और साउथ की तरफ तमिलनाडु की तरफ, तमिलनाडु से बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है, ठीक है ना। तो पर इसमें क्या है, ये जब बे ऑफ बंगाल में गिरती है तो ये क्या करती है, बहुत सारे चैनल में टूट जाती है। ये हर रिवर की होती है, क्योंकि डेल्टा बनाती है हमेशा, ठीक है ना। रिवर क्या करती है, अपने साथ बहुत सारा सिल्ट लेके आती है, मिट्टी वगैरह लेके आती है, रेत लेके आती है। तो जब आ, ये माउथ में पहुंचती है अपने, ठीक है ना, मतलब आ, समुद्र के पास पहुंचती है, तो क्या करती है, डिस्ट्रीब्यूट कर देती है अपने को बहुत सारी स्ट्रीम्स में, और क्या करती है, अपने फर्टाइल जो मिट्टी लेके आती है वो वो छोड़ देती है वहां पे ना, तो डेल्टा क्रिएट होता है। These channels overflow frequently, ये चैनल क्या करते हैं, ओवरफ्लो करते हैं, बार बार इसमें बाढ़ आती रहती है, ठीक है ना, जैसे मानसून सीजन में वगैरह बाढ़ आती है। Depositing fertile soil on the banks, और अपने साथ क्या करती है, जब ये ओवरफ्लो करती है, जब ये पानी वापस चल जाता है तो क्या करती है, अपने साथ फर्टाइल सॉइल को छोड़ जाती है। जैसे नदी की एक खासियत होती है, जैसे नदी इधर सपोज करो नदी बह रही है, तो ये जब नदी इधर की तरफ बाढ़ आएगी तो नदी इस तरफ बढ़ जाएगी, और जब फिर वह पानी रिसीड करेगा तो वापस चल जाएगी, पर अपने साथ जो मिट्टी है वो उसको यहीं छोड़ देगी। और ये बड़ी फर्टाइल मिट्टी होती है, बड़ी बहुत ज़्यादा फर्टाइल होती है, ठीक है।
Water from the channels also provide necessary moisture for agriculture, particularly the cultivation of rice. Rice cultivation क्या होता है, एक बहुत ही ज़्यादा उसमें पानी चाहिए होता है, ठीक है ना। राइस कल्टीवेशन में पानी की बड़ी ज़्यादा डिमांड होती है, तो इससे क्या हमारा हमारा मॉइस्चर भी रिटेन हो जाता है और हम उसका पानी भी इस्तेमाल कर लेते हैं कावेरी का भी। Although, although agriculture had developed earlier in other part of the Tamil Nadu, it was only after the 5th or 6th century that this area was opened up for large scale cultivation. ऐसा नहीं है कि एग्रीकल्चर डेवलप नहीं हुआ था उससे पहले, था, पर इतना ज़्यादा डेवलप नहीं था, ठीक है ना। थोड़ा बहुत एग्रीकल्चर होता था हमारे तमिलनाडु के एरिया में, पर इतना लार्ज स्केल में नहीं होता था, ठीक है ना। लार्ज स्केल एग्रीकल्चर नहीं हो पाता था। इसके चोला एम्पायर में हम क्या लार्ज स्केल बहुत बड़े क्षेत्र में एग्रीकल्चर करने लग गए। Forest had to be cleared in some region, land had to be levelled in other areas. कहीं कहीं जंगल काट के हमने क्या करा, जंगल काट के हमने अपने ज़मीन को इस्तेमाल किया, उस ज़मीन को जंगल काट के पूरा काट के ज़मीन का इस्तेमाल किया गया। कहीं कहीं क्या किया गया, ज़मीन को बराबर किया गया, कहीं ऊपर ऊबर खाड़ ज़मीन थी उसको बराबर किया गया, लेवलिंग की गई। In the delta region embankment had to be built to prevent flooding and canal had to be constructed. जो हमारा डेल्टा रीजन था वहाँ क्या करा है, एम्बैंकमेंट बनाया है, ठीक है, दीवारें बनाई गई ताकि बाढ़ कम से कम आ सके, ठीक है ना, और ताकि फ्लडिंग ना हो, मतलब बाढ़ ना आए। और canals had to be constructed किया गया, किसके लिए, इरिगेशन, नहरें भी बनाई गई, जहाँ पानी की सुविधा नहीं थी वहाँ हमने नहरें बना के बनाई हमने। ओके, ये देखिए, ये, ये, ये उनका एग्जाम्पल है, हिस्ट्री, ये हमारे पास हिस्टोरिकल एविडेंस है, देखिए, ठीक है ना। Carry water to the fields, हमने क्या करा, हमने कैनाल्स बनाई ताकि पानी खेतों में पानी जा सके, इरिगेशन सिस्टम करने के लिए। In many areas two crops are grown in a year, एक साल में दो दो, अब यह लगाइए आप, एक साल में अगर आप दो क्रॉप पैदा कर रहा है कोई किसान तो कितना फायदा होगा उसे। अब उसे फायदा होगा तो सरकार को भी फायदा होगा, मतलब जो रूल कर रहे हैं, जो वहाँ उस जमाने में जो हमारे किंग्स थे उनको भी बहुत फायदा हुआ, क्योंकि रेवेन्यू का सोर्स तो हमारे पास यही था सबसे ज़्यादा। एक बिजनेसमैन थे और एक ये थे जो एग्रीकल्चरिस्ट थे, जो पीजेंट थे। अब पीजेंट कमाता था तो टैक्स भी खूब अच्छा देता था, तो सरकार के पास भी बड़ा वेल्थ आता था। In many cases it was necessary to water, necessary to water crop artificially. कई जगह बारिश कम होती तो हमें आर्टिफिशियली इरिगेशन के माध्यम से ही पानी पहुंचाना था। A variety of method were used for irrigation, अलग अलग मेथड इस्तेमाल किए गई, एक एक ही मेथड सब जगह नहीं चला चल सकता ना, हर जगह अलग अलग कंडीशन होती है ज्योग्राफिक कंडीशन के हिसाब से, तो वहाँ जहाँ जो लोकल कंडीशन बेस्ट रहेगी उस हिसाब से हमने इरिगेशन करी। In some areas well were dug, कहीं कहीं हमने क्या किया, कुएं खोदे। In other places huge tanks were constructed to collect rain water, rain water. कहीं कहीं क्या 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 बड़े बड़े टैंक बनाए गए जिसमें क्या करा, रेन वाटर को हार्वेस्ट किया जा सके, उसको कंजर्व किया जा सके। जहाँ बारिश अच्छी होती है वहाँ हमने टैंक बनाए।
ठीक है। Remember that the irrigation work require planning, organising labour and resources, maintaining these work and deciding on how water is to be shared. अब क्या होता है जी, जो इरिगेशन का वर्क होता है ना, इसमें हमारे क्या होती है, प्लानिंग चाहिए होती है। एक हमारी प्लानिंग बहुत ज़रूरी है। फिर क्या करते हैं हम, लेबर को ऑर्गेनाइज करना पड़ता है हमें, रिसोर्सेज कहाँ लगानी है, किस तरीके से वर्क करना है, हमें मेंटेनेंस भी करनी पड़ती है। किसकी, नहरों की मेंटेनेंस भी बहुत ज़रूरी है। मेंटेनेंस नहीं करेंगे तो फिर लीकेज हो जाएगा, सारा पानी तो ओवरफ्लो कर जाएगा, ठीक है ना। Most of the new ruler as well as the people living in villages took an active interest in these activities. जो नए नए रूल, जो हमारे रूलर्स होते हैं, नए रूलर बनते हैं, वो बड़े चाव से इन चीज़ों में इंटरेस्ट लेते थे, बड़े इंटरेस्ट से कि भाई हमने, क्योंकि रूलर को क्या आता था, रेवेन्यू मिलती थी, भाई जितना अच्छा प्रोडक्शन होगा, जितना अच्छा किसान पैदा कर, पैदावार करेगा, उतना उनको रेवेन्यू मिलेगा। और किसान भी इंटरेस्ट लेता था भाई किसान को भी तो पैसा कमाना है, किसान भी इंटरेस्ट लेता था, बड़ी एक्टिविटी, बड़ी इंटरेस्ट से ये इन चीज़ों में एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करते थे। अब हम पढ़ेंगे कि भाई एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ एम्पायर, भाई चोला एम्पायर में एडमिनिस्ट्रेशन कैसे काम करता था, प्रशासन कैसे काम करता था। How was the administration organised, किस तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन ऑर्गेनाइज था। Settlement of peasant known as Ur became prosperous with the spread of irrigation agriculture. तो सेटलमेंट ऑफ जो ये किसान, जो किसानों का, जो पीजेंट का जो सेटलमेंट है, उसको एक जो उनका रहने का क्षेत्र होता था उसको बोलते थे उर, ठीक है ना, उसको हम उर, उर बोलते थे, जो किसानों का रहने का क्षेत्र था उर। तो ये धीरे धीरे प्रॉस्पर होने लगे हमारे किसान। कैसे? क्योंकि भैया दो दो, दो दो हमारी फसल ले रहे हैं एक, एक सीजन में, इरिगेशन की फैसिलिटी हो रही है तो उनकी फसल बिना पानी के ऐसा नुकसान नहीं हो रहा है कि भाई ब-, साल बारिश नहीं हो तो उनकी फसल नुकसान हो रहा है, ऐसा नहीं हो रहा था, तो उनको बहुत प्रॉस्परस हो रहे थे। Group of such village, group of such villages form larger unit called Nadus. The village council and the Nadu, Nadu perform several administrative function including the dispensing justice and collecting tax. ठीक है, मैं आपको थोड़ा सा इसमें एक बता देता हूँ। देखो ये हो गया हमारा, ये हो गया हमारा नाडु, ठीक है ना, और ये होते हैं हमारे उर, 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 ठीक है, ये उर हो गया, ये हो गया उर। ग्रुप ऑफ उर बनता है, इससे बनता है नाडु, ठीक है, ग्रुप ऑफ उर से बनता है हमारा नाडु। और इसमें नाडु को, नाडु को कौन को रूल करता, नाडु में एक रहती थी village council, village council and Nadu perform several administrative function. बहुत सारे एडमिनिस्ट्रेटिव काम करते थे, जैसे कि खाता खतौनी लिखना, क्लर्क का सारा काम करते थे, और ये करते थे जस्टिस भी डिलीवर करते थे, जज का काम भी कर जाते थे, छोटे मोटे क्राइम में जज का काम भी करते थे, टैक्स कलेक्शन भी करते थे, जज का काम भी करते थे, ठीक है ना, दोनों काम यही कर रहे थे। Rich peasant of Vella caste exercise considerable control over affairs of Nadu under the supervision of central Chola government.
ठीक है ना। देखो चोला गवर्नमेंट तो थी हमारे पास, ऐसा था। देखो ये चोला गवर्नमेंट होगी, चोला गवर्नमेंट के अंदर हमारे क्या आते हैं, ग्रुप ऑफ, ग्रुप ऑफ हमारा उर्स होते हैं, उसको बोलते हैं नाडु। और नाडु के को कौन, कौन करते थे हमारे ये रिच पीजेंट, बड़ा कंट्रोल था नाडु पे, कौन, वेल्लास का नाडु पे बड़ा कंट्रोल था इनका, ठीक है। वेला कास्ट के जो लोग थे इनको, ये रिच पीजेंट थे, तो ये नाडु पे इनकी बहुत पावरफुल पावर थी। ये नाडु पे ज़्यादातर नाडु पे यही लोग बैठते थे, ठीक है, इन्हीं का कंट्रोल था। और ये क्या करते थे, पूरा एडमिनिस्ट्रेशन कंट्रोल करते थे, ठीक है। The Chola king gave some rich land owners titles like Moven Devalam, Velan जिसको बोलते हैं, और अरायार चीफ, ठीक है, as marker of respect and entrusted them and with important office of the state at the centre, ठीक है। तो चोला गवर्नमेंट क्या करती थी, जो रिच पीजेंट होते थे इनको क्या करती थी, चोला रिच लैंड ओनर्स होते थे, बड़े बड़ी जमीन जायदाद वाले जो धना, धना सेठ होते थे, उनको क्या करती थी, बड़े बड़े टाइटल देती थी, बड़े अच्छे अच्छे टाइटल देती थी, ताकि उन क्या एक सम्मान के लिए, सम्मान के लिए उनका टाइटल देते हैं, ठीक है, कि सम्मान के लिए टाइटल दिया जाता था उनको, ठीक है। और उनके पास क्या, उनको, उनको जो गवर्नमेंट के ऑफिस होते हैं वहाँ भी इनको वो दिया जाता था, ऑफिस दिया जाता था, ऑफिस बियरर बनाया जाता था, ठीक है ना। गवर्नमेंट के ऑफिस, गवर्नमेंट का कोई अधिकारी बना दिया उनको, कोई बड़ा अधिकारी बना दिया, ठीक है, ये भी करती थी गवर्नमेंट। अब देखिए ये बता रखा है टाइप्स ऑफ लैंड, किस तरह की लैंड थी। Chola inscription mention several categories of land as as Velan Vagi, जिसको बोलते थे, ये नॉन ब्राह्मण लोगों को दी जाती थी तो वेलन वैगी बोला जाता है। दूसरा है ब्रह्ममेदा, ये किसको देती थी, ब्राह्मणों को दी जाती थी। तीसरा है सलाभोगा, ये किसी जाती है land for the maintenance of school, ये स्कूल को दी जाती है। देखिए उस ज़माने में शिक्षा के बारे में कितना साउथ इंडिया कितना महत्वपूर्ण वर्क कर रहे थे, ठीक है। फिर एक देवेंदा और त्रिमंतु कुतनी, ये लैंड गिफ्टेड टू टेम्पल्स, ये टेम्पल को दी जाती थी। और पलंची चंदनम, ये किसको देती थी, ये जैन इंस्टीट्यूशन को भी दी जाती थी जो जैन लैंड, ये उसके बारे में बता रखा है, ठीक है। We have seen that Brahmanas often receive land grants और Brahmaveda. As a result, a large number of Brahmaveda settlement emerged in Kaveri Valley in other parts of South India. ये राजा क्या करता था, ब्राह्मणों को बहुत जमीन देता था, तो इसके कारण क्या होता है कि लार्ज सेटलमेंट होने गए, बहुत सारे ब्राह्मणों को एक जगह पर जमीन दी गई तो उनका सेटलमेंट, उनकी बस्ती बन गई एक तरह से, ठीक है, एक उनका पूरा टाउन बन गया एक। Each Brahmaveda was looked after by a assembly और सभा of prominent Brahmin land holders. तो इनकी एक सभा होती थी ब्राह्मणों की लैंड होल्डर्स, तो ये पूरे ब्रह्म, उस जो ब्रह्मवेदा जो एरिया था, जो ब्राह्मण सेटलमेंट था, उसमें पूरा ओवरलुक करती थी, भाई क्या उनके, क्या उनके नीड्स है, वहाँ का सैनिटेशन हो गया, लॉ एंड ऑर्डर सारा मेंटेन करते थे ये। ये इनके जो हमारी सभा होती थी ब्राह्मणों की, ब्रह्मवेदा, ठीक है ना, land holders. These assembly work very efficiently, बड़ा एफिशिएंटली काम करते थे, बड़ा बेहतरीन तरीके से ये काम करते थे।
Their decision were recorded in details in inscription, often on stones, walls of temples. ठीक है, इनके जितना जो डिसीजन लेते थे ये सब उसको नोट किया जाता था, नोट डाउन किया जाता था। ठीक है, इनको नोट किया जाता था वॉल्स में, ठीक है, टेम्पल्स की वॉल्स में नोट किया जाता था। ठीक है, तो ये सब इसमें पूरा ये रिकॉर्ड रखते थे कि हमने कितना क्या क्या चीज़ें रखी। Association of traders known as Nagaram also occasionally perform administrative function in towns. और नगरों में क्या करती थी, नगरों में क्या होता था, जो association of traders, traders का देखो ट्रेडर्स का एसोसिएशन जो होता था ना उसे बोलते थे हम नगरम। और ये क्या करते, ये नगर, नगर का वो ध्या-, ख्या-, ख्याल रखते थे, शहरों का ये ख्याल इनके पास दे रखे भाई आप शहर का पूरा एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन आप करो, आप संभालोगे। इंस्क्रिप्शन फ्रॉम उतैमूर और Chelenguttu district Tamil Nadu provide several details of the way in which Sabha was organised. ठीक है, तो ये इंस्क्रिप्शन हमें मिला है उदयमेगूर से, जिसमें बताता है कि तमिल कि भाई सभा किस तरीके से काम करती थी। The Sabha had separate committee to look after irrigation work, garden, temples etcetera. जो हमारी सभा होती थी ना, हर चीज़ के लिए एक कमेटी बनाई रहती थी। जैसे कि आज भी हम क्या करते हैं, भारत सरकार भी अलग अलग कमेटियां बनाती है, उसी तरीके से इन्होंने कमेटी इरिगेशन के लिए अलग कमेटी थी, गार्डन्स की मेंटेनेंस के अलग कमेटी थी, टेम्पल्स के मेंटेनेंस के अलग कमेटी थी। Name of those eligible to be member of this committee were written in. अब देखिए किस तरीके से ये काम करते थे, ये करते थे एक जिन जिनको जो एलिजिबल है उनके नाम एक कागज एक उसमें लिख लिए, पत्ते में लिख लिए, ठीक है ना, एक पाम लीव्स में लिख लिए और उसको एक बॉक्स में रख दिया, एक घड़े में रख दिया या बॉक्स में रख दिया, और किसी बच्चे से बुलाया, किसी यंग बच्चे को बुलाया, जो आज भी होता है लकी ड्रॉ टाइप का, बोला कि आप पर्ची उठाइए, जिसका नाम आता था, जैसे 10 लोगों का उठाना तो दस पर 20 लोगों की पर्ची डलवाई, 10 लोगों की पर्ची उठा ली, जिसका नाम आया उसको उसमें कमेटी में शामिल कर लिया। जो आज भी हमारा चलता है लकी ड्रॉ टाइप का, लकी ड्रॉ, ठीक है ना, हम कई बार, कई बार हम लकी ड्रॉ करते हैं। तो इसके साथ ही ये चैप्टर कंप्लीट हुआ sir, second chapter. Thank you students, hope आपको सब कुछ समझ में आया होगा। Thank you very much.